हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics BSc student. अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है तो मेरा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सो स्टूडेंट, आज मैं आपके सामने बताने वाला हूं कि CSIR NET exam क्या है, इसका Eligibility Criteria क्या है, प्लस यहां पे करियर ऑप्शंस क्या है after CSIR NET exam and how to prepare and when to start this exam preparation. ये मैं सब आपको बताने वाला हूं। और जो लास्ट के दो पॉइंट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि अल्टीमेटली क्या है कि एग्जाम के बारे में तो ठीक है, पर आपको तैयारी कैसे करनी चाहिए और कब से स्टार्ट करना चाहिए ये मैं आज आपके सामने डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले बात करेंगे हम आपके सामने यहाँ पे कि ये जो एग्जाम है ये होता क्या है। तो अल्टीमेटली जितने भी इंडिया के अंदर यूनिवर्सिटीज़ हैं प्लस गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, उनके लिए अगर असिस्टेंट प्रोफेसर की पोस्ट निकलती है तो वहाँ पे CSIR NET को एक मिनिमम Eligibility Criteria माना जाता है। अगर आप CSIR NET qualify हैं तो आप वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर का पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होते हैं। प्लस जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पर पीएचडी होती है, अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई करते हैं तो CSIR NET exam अगर आप क्वालिफाई हैं then you are directly eligible for the PhD, right. अभी थोड़ा और आगे बताऊंगा मैं करियर ऑप्शन के बारे में, पर ये CSIR NET exam क्या है, इसके पीछे का ऑब्जेक्टिव क्या है। तो अल्टीमेटली गवर्नमेंट का जो ऑब्जेक्टिव था इस एग्जाम को कंडक्ट करने का वो ये था कि जो टीचिंग फील्ड है उसके अंदर एक क्वालिटी जो लोग हैं वो आए और इस एग्जाम के थ्रू आए, ताकि ज़्यादा उनके पैरामीटर को चेक करने की ज़रूरत ना पड़े। प्लस रिसर्च फील्ड में अगर जो लोग जाना चाहते हैं उसके लिए ये एग्जाम एक बेटर ऑप्शन होता है कि आप CSIR NET qualify है then you have the subject knowledge and you are eligible for the research, right. तो ये एक बहुत अच्छा एग्जाम माना जाता है। इसके लिए यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि CSIR UGC NET is the test being conducted by the NTA student, इसको एनटीए कराती है, and determine the eligibility for the junior research fellowship that is JRF and for the lectureship and assistant professor Indian university and the colleges subject to the fulfill the eligibility criteria let down by the UGC. तो यूजीसी का यहाँ पे क्राइटेरिया होता है कि अगर आप नेट क्वालिफाई है then you are eligible for the lectureship और assistant professor in the government college and universities. इसमें मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि एक अभी रूल आया था कि यूजीसी ने बोला था कि भाई ठीक है, अगर आप कॉलेज में प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो उसके लिए पीएचडी जरूरी है, पर बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं प्लस जो स्टेट गवर्नमेंट की जो वैकेंसीज होती है असिस्टेंट प्रोफेसर की, जैसे भी राजस्थान में भी निकली थी, तो वहाँ पे पीएचडी कंपलसरी नहीं माना गया। If you are NET qualified then you are eligible for that post, right. तो ऐसा जरूरी नहीं कि पीएचडी होना जरूरी है, अगर आप नेट क्वालिफाई है तो भी आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए आप यहाँ पे एलिजिबल माने जाते हैं। अब बात करते हैं कि CSIR NET exam अगर आप देना चाहते हैं तो आपका Eligibility Criteria क्या होना चाहिए, आपकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए और क्या एज होनी चाहिए, वो मैं आपको बताना चाहता हूं। तो the candidate should have pass MSc, अगर आप एमएससी पास हैं या फिर एमएससी फाइनल में हैं, integrated MSBS, B S four year, B B tech, अगर आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हैं तो भी आप ये एग्जाम दे सकते हैं, बी फार्मा कर रखा है तो आप एग्जाम दे सकते हैं, एमबीबीएस है तो आप ये एग्जाम दे सकते हैं with 55% for the general candidate and 50% for the S C S T OBC and PWD students. अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो आप 50% यहाँ पे, आ, 50, अगर आप जनरल कैंडिडेट है तो 55% होना चाहिए, और अगर आप S C S T OBC and PWD candidate है तो 50% यहाँ पे आपका मार्क्स होना चाहिए, आप 50% होने चाहिए इन कोर्सेज के अंदर। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ एज के लिए कि, अ, जो CSIR NET exam होता है वहाँ पे दो टाइप के, अ, कट ऑफ्स होते हैं और दो तरीके से आप यहाँ पे भर सकते हैं फॉर्म के अंदर कि आप यहाँ पे नेट jrf के लिए एग्जाम देना चाह रहे हैं या सिर्फ CSIR NET के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जब भी आप CSIR NET का फॉर्म भरते हैं तब यहाँ पे दो ऑप्शन पूछे जाते हैं। एक तो पूछा जाता है कि CSIR NET for JRF exam और एक आपसे पूछा जाता है कि नेट एग्जाम फॉर एलएस। तो अगर आप jrf के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका जो एज है वो 28 साल से कम होना चाहिए अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं। अगर आप S C S T P W D female candidate है तो आपकी जो एज है वो 33 से कम होनी चाहिए and 31 year for the OBC. मतलब यहाँ पे होता क्या, jrf exam क्या होता है, नेट jrf जो होता है वो क्या होता है, अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से पीएचडी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिलती है और बहुत अच्छी स्कॉलरशिप मिलती है, मिनिमम 28,000 आपको पर मंथ मिलता है एंड साथ साथ में आप यहाँ पे अपना रिसर्च कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये बताना चाहता हूँ कि नेट एग्जाम के अंदर ये बहुत अच्छा है, पर यहाँ पे जो क्राइटेरिया है वो क्या होना चाहिए, आपका 28 साल से कम एज होनी चाहिए अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं। अगर आप S C S T OBC या फीमेल कैंडिडेट है तो आपका एज 33 से कम होना चाहिए एंड अगर ओबीसी है तो 31 से कम होना चाहिए। यहाँ पे अपर एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं है। हाँ, एक बात बताना चाहता हूँ कि जिनकी एज 28 से ऊपर है या 33 से ऊपर है तो आप यहाँ पे सिर्फ नेट एग्जाम एलएस के लिए एलिजिबल है, you are not eligible for the JRF। अब एक क्वेश्चन बार बार बच्चे मुझसे पूछते हैं, इवन कमेंट बॉक्स में भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर अगर जब फॉर्म भर रहे हैं और अगर हमने फॉर्म में jrf भर दिया और अगर बाई चांस हमारा jrf क्लियर नहीं हुआ, हमारा एलएस क्लियर हुआ तो then we are eligible for that. Yes, you are eligible for that. यहां पे मैं क्लियर करना चाहता हूं कि अगर आप नेट jrf exam क्लियर करना चाहते हैं तो आपके जो मार्क्स है वो अच्छे होने चाहिए, मतलब 120 के आसपास अगर आपके मार्क्स है 200 में से तो आप यहां पे नेट jrf क्लियर कर सकते हैं। पर हां, आपका एज क्राइटेरिया इसको फुलफिल करना चाहिए। प्लस जब आप एग्जाम का फॉर्म भर रहे हैं तब आपने यहाँ पे jrf ऑप्शन चूज करना पड़ेगा। अब बच्चों का ये डाउट होता है कि सर अगर बाई चांस मैंने jrf क्लियर कर लिया तो क्या मैं jrf के लिए एलिजिबल हूं? बिल्कुल है, पर अगर आप बाई चांस आपने jrf ऑप्शन भरा और आपने jrf क्लियर नहीं किया, नेट का जो क्वालिफाइंग मार्क्स है उसके ऊपर अगर आप आ रहे हो और आप नेट क्लियर हो रहे हो तो आपका नेट क्लियर माना जाएगा, बट आप jrf के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। तो मैं बताना चाहता हूं कि जो हाईएस्ट मार्क्स वाले होते हैं और जिन्होंने jrf ऑप्शन भरा है वो jrf के लिए एलिजिबल होते हैं, और जो नेट मार्क्स, जैसे नेट की बात बताना चाहता हूं तो पिछली बार 95 और 95 की जो ऊपर वाले मार्क्स वाले स्टूडेंट्स हैं उनका नेट क्लियर हुआ था और, अ, लगभग के आसपास से ऊपर जो थे उनका jrf हुआ था फॉर द जनरल कैंडिडेट. और मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में पूरा कट ऑफ के साथ आपके साथ आऊंगा कि 2021, 2020, 2019, 2018 में क्या कट ऑफ्स रहे थे और आपको jrf और नेट क्लियर करने के लिए कितना कितना मार्क्स चाहिए। यहाँ पे एक और चीज बताना चाहता हूं कि इस एग्जाम के लिए अपर एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं है। अगर आप 45 साल की भी उम्र है और ये एग्जाम देना चाहते हैं तो then you are eligible for this exam. अब बात करेंगे यहाँ पे career option after the CSIR NET exam. तो मैं बताना चाहता हूं कि CSIR NET exam को क्रैक करने के बाद यहाँ पे आपके पास दो अपॉर्चुनिटीज रहती है। एक अपॉर्चुनिटीज रहती है रिसर्च फील्ड में, दूसरी अपॉर्चुनिटीज रहती है जॉब्स के लिए। तो अगर आप रिसर्च फील्ड में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पीएचडी कर सकते हैं किसी भी इंडियन यूनिवर्सिटीज के अंदर। दूसरा, अगर आप PhD from out of India कहीं से भी करना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको प्रॉपर चैनल के थ्रू अप्लाई करना पड़ेगा। तीसरा जो है वो है जूनियर रिसर्च फेलोशिप jrf। जब आप, आ, मैंने अभी बताया था आपके सामने कि अगर आप नेट jrf exam क्लियर करते हैं तो आपको वहां पे स्कॉलरशिप मिलती है अपने रिसर्च के दौरान। और कुछ जगह ऐसा भी होता है कि अगर आप नेट क्लियर हैं फिर भी अगर आप जहां पे से भी पीएचडी कर रहे हैं, अगर वहां पे कोई रिसर्च प्रोजेक्ट है तो उस प्रोजेक्ट से भी आपको वहां पे स्कॉलरशिप मिल सकती है अगर आप नेट क्लियर है तो भी, है ना। तो जब भी आप पीएचडी के लिए अप्लाई करें तो वहां पे पता लगा सकते हैं कि हाँ कोई रिसर्च प्रोजेक्ट तो नहीं चल रहा है। अगर आप करेंगे, जिस प्रोफेसर के अंदर आप पीएचडी करना चाह रहे हैं और उनके अंडर में कोई रिसर्च प्रोजेक्ट चल रहा है और उस प्रोजेक्ट पे अगर आप काम कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप मिल सकती है। सो रिसर्च फील्ड में आप अपनी खुद की भी यहाँ पे लैब स्टेब्लिश कर सकते हैं। अब बात करेंगे स्टूडेंट जॉब्स के बारे में, तो यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि साइंटिफिक ऑफिसर की जॉब होती है, यहाँ पे टीचिंग एंड प्रोफेसरशिप आप यहाँ पे कर सकते हैं, प्राइवेट कॉर्पोरेट फर्म में आप जा सकते हैं, पब्लिक सेक्टर यूनिट जो पीएसयूज है उसके अंदर भी हायरिंग होती है through CSIR NET exam, scientific laboratories में आप जा सकते हैं, इंटरप्रेन्योरशिप आप कर सकते हैं, पर्सनल ग्रोथ बहुत जरूरी है। इससे पहले भी मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि अगर आप CSIR NET exam की तैयारी करें तो कहीं ना कहीं आपका सब्जेक्ट नॉलेज भी इंप्रूव होता है और इस एग्जाम की तैयारी के साथ साथ आपके बहुत सारे एग्जाम की तैयारी पैरेलल हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर आप GATE एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं मैथमेटिक्स के साथ, अगर आपने इस एग्जाम की तैयारी कर ली तो GATE एग्जाम की भी ऑलमोस्ट तैयारी हो जाती है। दूसरा, अगर आपने बीएड कर रखा और आप किसी भी पीजीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भैया ये एग्जाम की तैयारी करो, आपकी पीजीटी के जो हायर मैथ्स का पोर्शन था वो बहुत अच्छा कर सकते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ, इस एग्जाम की तैयारी कर लो, आपकी यूपीएससी के सब्जेक्ट की एग्जाम की तैयारी भी हो जाएगी। तो बहुत सारे ऐसे एग्जाम, इवन बहुत सारे बच्चे आईएफएस का एग्जाम देते हैं, वहां पे मैथ्स आती, भैया इसकी तैयारी कर लो, आपके आईएफएस की भी सब्जेक्ट की तैयारी हो जाएगी। तो जहां पर भी हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, अगर उस एग्जाम को आप क्रैक करना चाह रहे हो, यार ये एग्जाम की तैयारी कर लो, सब एग्जाम की तैयारी हो जाए, क्योंकि सबसे बड़ा एग्जाम है और इसके अंदर पूरा बीएससी और एमएससी लेवल का मैथमेटिक्स पूछा जाता है। तो अगर आप इस एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपकी ऑलमोस्ट मैक्सिमम जो एग्जाम है जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछी जाती है उसकी एग्जाम की तैयारी आप आराम से कर सकते हैं। जैसे एनबीएचएम है, सीआईएम है, सीएमआई है, एंड जैसे कि एनबीएचएम है, टीआईएफआर है, सीएमआई है, तो इस टाइप के सभी एग्जाम की तैयारी भी आप यहाँ पे इजीली इस कोर्स, इस एग्जाम की तैयारी के साथ साथ कर सकते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो मैंने अभी आपके सामने डिस्कस भी किया था कि अगर आप नेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे ये सभी इंस्टीट्यूट्स के जो एग्जाम्स होते हैं वो भी आप आराम से क्रैक कर सकते हैं, जैसे इसरो है, आईजीसीआर है, टीआईएफआर है, आईआईएससी बैंगलोर में जो एग्जाम होता है उसके लिए आप दे सकते हैं। इसरो I V V R E है एंड I A R I है, लाइक जैसे इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट या इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो बहुत सारे इन सभी एग्जाम की भी तैयारी आप आराम से कर सकते हो। और मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आपने नेट एग्जाम क्लियर कर लिया, पीएचडी भी कर ली, उसके बाद आप किसी भी यूनिवर्सिटी में जब इंटरव्यू देने जाते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए तो वापस आपसे सब्जेक्ट पूछा जाता है। अगर इस एग्जाम की तैयारी कर रखी है तो आपके सब्जेक्ट में काफ़ी कुछ आप स्ट्रांग हो जाएंगे। दूसरी बात, कभी-कभी क्या होता है कि नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा होते हैं, उस वजह से स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। बहुत सारे कैंडिडेट ने नेट क्लियर कर रखी है, पीएचडी क्लियर कर रखी है, और वो एग्जाम को अगर आपको क्रैक करना तो उसका जो सिलेबस होता है वो भी CSIR NET का सिलेबस होता है, तो एग्जाम को आप आराम से क्रैक कर सकते हो। इवन जैसे राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन है, एमपीपीएससी है, बहुत सारे अलग अलग स्टेट की अपनी पीएससी भी असिस्टेंट प्रोफेसर की गवर्नमेंट कॉलेज के लिए भर्ती निकालती है, उसका जो सिलेबस होता है ऑलमोस्ट नेट का सिलेबस होता है। तो आप अगर इस नेट एग्जाम की तैयारी करो तो उस एग्जाम की तैयारी भी आपकी ईजिली हो सकती है। तो मैं बताना चाहता हूं कि नेट एग्जाम की तैयारी के साथ साथ आप बहुत सारे पैरेलल एग्जाम्स की तैयारी यहां पे इजीली कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे यहाँ पे कि आपने ये तो पता कर लिया कि CSIR-NET exam क्या है, क्या एलिजिबिलिटी है, क्या एज लिमिट होनी चाहिए, देन ये एग्जाम में क्या-क्या करियर ऑप्शंस है। अब मैं आपके सामने बात करूंगा कि ये एग्जाम की तैयारी कैसे करनी चाहिए, और मैं लास्ट में कुछ इंफॉर्मेशन भी दूंगा तो वो भी आप जरूर देखिएगा कि इस एग्जाम की तैयारी कैसे करनी चाहिए। तो जब भी आप यहाँ पे बीएससी करें या एमएससी करें तो आपका पहले एक टारगेट होना चाहिए। जैसे आप बीएससी करें तो आपका एक टारगेट है कि यार ठीक है मुझे IIT JAM exam clear करना है, या GATE एग्जाम क्लियर करना है, या CSIR NET exam clear करके मुझे असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है, या मुझे पीएचडी करना है, जो भी है। सो आप अगर टारगेट ओरिएंटेड है तो अगर जैसे मान लीजिए आपने डिसाइड कर रखा है कि आपको CSIR NET exam की तैयारी करना, तो आपको CSIR NET जैसे मैथ्स की बात करें तो मैथ्स का पूरा सिलेबस आपके पास होना चाहिए। प्लस जो भी आप ग्रेजुएशन लेवल पर पढ़ रहे हैं वो कहीं ना कहीं वो सिलेबस को आप देखते रहिए कि हाँ ये टॉपिक्स हैं, इन टॉपिक्स पे एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्लस एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बुक आप परचेस कर लीजिए, आपके पास आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि इस एग्जाम को तैयारी करना और इस एग्जाम को क्रैक करना ज्यादा टफ नहीं है, बस कहीं ना कहीं आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। सो नेक्स्ट बात करेंगे when to start. तो इस एग्जाम की तैयारी कब से स्टार्ट कर देनी चाहिए? तो अगर आप एमएससी प्रीवियस में है तो इस एग्जाम की तैयारी आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए, क्योंकि देखो जब भी कोई बच्चा IIT JEE की तैयारी करता तो इलेवन ट्वेल्थ से मतलब टेंथ से ही लग जाता है, राइट। तो अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एमएससी प्रीवियस इस एग्जाम की तैयारी स्टार्ट कर देनी चाहिए। और एमएससी प्रीवियस के साथ साथ करने का बेनिफिट ये होता है कि आपके जो यूनिवर्सिटी में जो सिलेबस होता है एमएससी का और नेट का सिलेबस ऑलमोस्ट एक जैसा ही होता है, तो आप अगर नेट की तैयारी करते हो तो आपका वो सिलेबस भी बहुत अच्छा प्रिपेयर कर सकते हैं, क्योंकि कंसेप्ट तो क्लियर हो ही जाएंगे, है ना। तो उस एग्जाम को भी आप बहुत अच्छे से, यूनिवर्सिटी लेवल के एग्जाम को भी आप बहुत अच्छे से दे सकते हैं यहाँ पे इस एग्जाम की तैयारी के साथ साथ। अगर आप एमएससी फाइनल में हैं या एमएससी कर चुके हैं तो भी परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर आप इस एग्जाम में अगर छह महीने से या एक साल लगातार अगर आप तैयारी करें तो इस एग्जाम को बहुत ईजिली क्रैक कर सकते हैं। सो स्टूडेंट, मेरे जो नेक्स्ट अपकमिंग वीडियोस है वो CSIR NET पे मैं लेके आने वाला हूं, और ये मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या टॉपिक CSIR NET mathematics के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सी बुक्स आपको लेनी चाहिए और क्या इसका एग्जाम पैटर्न रहता है, plus how to crack CSIR NET exam in first attempt, ये भी मैं आपको सामने लेके आने वाला हूं। How to crack CSIR NET exam without coaching, इसके बारे में आपको आइडिया दे सकता हूं कि हो सकता है आपकी फाइनेंशियल कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है और आप CSIR NET exam की तैयारी करना चाह रहे हैं विदाउट कोचिंग, तो मैं आपको यहाँ पे कुछ टिप्स दूंगा, तो उसके बारे उससे उसकी हेल्प से आप इस एग्जाम की तैयारी घर पे बैठ के भी कर सकते हैं। सो, एक और टॉपिक मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा, how to attempt CSIR NET exam paper, मतलब तीन घंटे जो आप एग्जाम देते हैं उसमें आपको क्या स्ट्रेटेजी यूज करनी चाहिए वो मैं आपके सामने आगे डिस्कस करूंगा। तो बने रहिए मेरे साथ इस यूट्यूब चैनल पे, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए सो that कि आने वाले जितने भी क्लासेस हैं उनके सभी के नोटिफिकेशंस आप सभी को मिलते रहे। प्लस मैं आपको बताना चाहता हूं कि अनअकैडमी पे कैसे आपको सब्सक्रिप्शन लेना है, इसका वीडियो आप लिंक में देख सकते हैं, यहाँ भी आप जाके देख सकते हैं। प्लस मैं आपको एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं कि CSIR NET exam का जो पार्ट ए होता है that is general aptitude, उस पर मैंने बहुत अच्छे वीडियोस अपलोड कर रखे हैं, यहाँ पे जाके मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। So thank you so much for watching me, bye bye, धन्यवाद।